Hello friends, welcome to all of you on your channel science guru the best. Please like and share the video. अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन प्रेस करके रखो ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। देखो class 10 term 2 exam के लिए important diagrams, अभी जो टेंथ में को आपका एग्जाम है उसके लिए important diagrams मैं डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो में। आपको बताऊंगा कि बुक में से कौन-कौन से important diagrams है जिन पर क्वेश्चन बन सकता है या जो डायग्राम्स आपको ध्यान में रखने हैं, जो आपको वहाँ बनाने की आवश्यकता पड़ सकती है। देखो डायग्राम्स स्ट्रेट मतलब आपसे पूछेंगे नहीं ड्रॉ करने के लिए ज़्यादा, एक या दो डायग्राम मुश्किल से पूछ सकते हैं, लेकिन उस डायग्राम पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस आ सकते हैं या वो डायग्राम आपको ध्यान में होना चाहिए, वो डायग्राम आपको वहाँ पर ड्रॉ करने की जरूरत पड़ सकती है। साथ में उन डायग्राम से रिलेटेड कुछ एक्टिविटीज़ भी है, जैसे चैप्टर नंबर 13 जो मैग्नेटिक इफेक्ट है उसमें एक्टिविटीज़ और डायग्राम्स को बहुत अच्छे से ध्यान से करके जाना है। वहाँ बहुत सारी एक्टिविटीज़ है तो हम इग्नोर कर देते हैं ज़्यादातर कि यार कौन इतना पढ़ेगा इन सबको, है ना। उन एक्टिविटीज़ को अच्छे से करके जाना, उसमें से कौन से इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, डायग्राम्स बताने वाला हूँ, उस डायग्राम से रिलेटेड कैसा क्वेश्चन बन सकता है वो भी मैं बताने वाला हूँ। तो अभी सबसे पहले आप बुक निकालो, मैं आपको पेज नंबर, डायग्राम नंबर बताऊंगा और उस डायग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन साथ में बताते बताते चलूंगा कि इस पर कैसा क्वेश्चन आ सकता है। तो आप बुक खोल के बैठो, फटाफट अपनी बुक खोलो, ठीक है। चैप्टर नंबर 4 कार्बन से स्टार्ट करते हैं हम और लास्ट चैप्टर नंबर जो 15 our environment है वहाँ तक मैं आपको हर एक चैप्टर के डायग्राम्स, पेज नंबर बताते जाऊंगा, डायग्राम बताते जाऊंगा, साथ में उसकी इमेज भी शो करता जाऊंगा और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपको बता जाऊंगा। तो जल्दी से बुक निकालो और आगे की डायग्राम्स के बारे में मैं आपको बताता हूँ। चलो सबसे पहले चैप्टर नंबर 4, तो चैप्टर नंबर 4 में पेज नंबर 61 पे देखो ये डायग्राम है, एक, एक जो बॉक्स में लिखा हुआ है ना ये the structure of graphite and structure of diamond. हालांकि ड्रॉ करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी आपको, लेकिन फिर भी आपको ये आना चाहिए कि यहाँ पर अरेंजमेंट जो है ना कार्बन का ग्रेफाइट में और डायमंड में ये किस तरह से है और इनमें डिफरेंस क्या है कि भाई डायमंड में एक कार्बन जो है ना सिंगल बॉन्ड से 4 कार्बन से जुड़ता है, जबकि यहाँ पर ग्रेफाइट में एक कार्बन जो है ना वो एक डबल बॉन्ड आता है, ठीक है ना। यहाँ पर जो एक कार्बन है वो तीन, तीन कार्बन से जुड़ता है, 4 से नहीं जुड़ता, एक जगह डबल बॉन्ड आता है। और इसकी लेयर स्ट्रक्चर होती है, 2 डायमेंशनल स्ट्रक्चर होती है ग्रेफाइट की और 3 डायमेंशनल स्ट्रक्चर होती है डायमंड की। तो टू डी थ्री डी स्ट्रक्चर ये ध्यान रखना। अभी यहाँ पर इन दोनों के डिफरेंसेस भी आप अच्छे से करके जाना, इस पर क्वेश्चन बन सकता है। ग्रेफाइट गुड कंडक्टर है तो क्यों है और डायमंड क्यों नहीं है। पेज नंबर 129 पे chapter number 8, how do organism reproduce. देखो इस चैप्टर के सारे डायग्राम इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपको सारे डायग्राम्स को देख के जाना है और जो जिनके आने के चांसेस ज़्यादा है वो मैं बता दूंगा। देखो डायग्राम हम शुरू कर रहे हैं यहाँ पर, अ, पेज नंबर 129 पे 8.1 बाइनरी फिजन इन अमीबा, सिंपल सा डायग्राम है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाले डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है इस पर। और इस पर देखो मैंने बहुत अच्छे से एक वीडियो बना रखा है पूरा एसेक्सुअल मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन का, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से इसको देखो अच्छे से, ठीक है। बहुत ही अच्छे से बना रखा है, कैसे क्वेश्चन इस पर आ सकते हैं वो, वो भी है, तो आप देखो। फिर 8.2 वाला जो डायग्राम है मल्टीपल फिजन इन प्लाज्मोडियम, ठीक है, फिजन में बाइनरी फिजन और मल्टीपल फिजन, तो मल्टीपल फिजन का इस तरह से मल्टी न्यूक्लिएट स्ट्रक्चर बनती है प्लाज्मोडियम में, ये दे, देखना है आपको, ठीक है। तो प्लाज्मोडियम में क्या डिफरेंस है और अमीबा वाले में डिफरेंस क्या है ये देखना है आपको।
इसी तरह से है ना एक लिस्मेनिया का भी है जिसका बुक में डायग्राम नहीं है, मैंने उस वीडियो में इसका डायग्राम बना के बता रखा है लिस्मेनिया में। तो लिस्मेनिया और प्लाज्मोडियम में क्या डिफरेंस है ये पूछा जा सकता है। फिर देखो फ्रेगमेंटेशन वाला, हालांकि यहाँ डायग्राम नहीं है लेकिन स्पायरोगायरा का एक डायग्राम बन सकता है यहाँ पर, वो मैंने वीडियो में बता रखा है। फिर है रीजनरेशन इन प्लेनेरिया, ये डायग्राम आपको ध्यान रखना है किस में होता है, एग्जाम्पल याद रखना प्लेनेरिया में होता है रीजनरेशन। ये एक्सीडेंटल मेथड है, नेचुरल मेथड नहीं है, एक्सीडेंटल मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन है। फिर बडिंग इन हाइड्रा और बडिंग इन यीस्ट, ये दोनों है। बडिंग इन यीस्ट प्रैक्टिकल वाली एक्टिविटी में है और बडिंग इन हाइड्रा यहाँ पर है, तो ये दोनों डायग्राम आपको ध्यान से देख के जाना है। फिर वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में देखो ये लीफ ऑफ ब्रायोफाइलम वाला है ना 8.5, ये डायग्राम है, ये भी आप देख के जाओ एक बार कि भाई किस तरह से होता है। स्पोर फॉर्मेशन डायग्राम 8.6, राइजोपस या ब्रेड मोल्ड भी कहते हैं, राइजोपस और ब्रेड मोल्ड दो नाम है इसके, तो इसको ध्यान में रखना है। स्पोर्स कौन सा है, स्पोरेंजिया किसको कहते हैं, ये जो ऊपर गोल गोल स्ट्रक्चर है इसको क्या कहते हैं, स्पोरेंजिया, इसके अंदर जो होते हैं स्ट्रक्चर्स उसको क्या कहते हैं, स्पोर्स, ठीक है। और ये हाइफी, नीचे जो स्ट्रक्चर है ना रूट लाइक, इनको हाइपी कहते हैं। तो ये आपको वहाँ लेबल करने के लिए बोल सकता है इस तरह का, हालांकि यहाँ लेबल में नहीं है लेकिन ये ऐसा क्वेश्चन आया हुआ है एक बार, हाइपी कौन सी स्ट्रक्चर है, ये चीज़ें। तो ये वीडियो देखोगे ना आप वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाला वो समझ में आएगा। देखो यहाँ पर एक बॉक्स में टिश्यू कल्चर है, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है टिश्यू कल्चर, ठीक है। इस पर क्वेश्चन 1 मार्क्स में बन सकता है, तो इसको करके जाना। टिश्यू कल्चर कैसे होता है, कैलस क्या होती है, कैलस के डेफिनेशन पूछ सकते हैं कि व्हाट इज कैलस। फिर इसके बाद अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट डायग्राम इस चैप्टर का 8.7 लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन ऑफ फ्लावर और 8.8, ये सबसे इंपॉर्टेंट डायग्राम है इस चैप्टर के, तो इनको अच्छे से ड्रॉ करके अभी आप प्रैक्टिस कर लो, इनको ये करने ही करने, ये वहाँ आ सकते हैं। 8.7 जो है ना पार्ट्स ऑफ फ्लावर, तो इसमें आप कार्पेल और पिस्टल, पिस्टल का दूसरा नाम कार्पेल है, ये ध्यान रखना। और फिर इनके बाकी पार्ट्स के और इनके मेल पार्ट कौन से, फीमेल पार्ट कौन से, हर एक पार्ट का फंक्शन और लोकेशन स्पेशली ये करके जानी है। और कौन सा पार्ट आफ्टर मैच्योरेशन या आफ्टर फर्टिलाइजेशन किस पार्ट का क्या होता है वो भी देख के जाना है। 8.8 वाला बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है फर्टिलाइजेशन के लिए, जर्मिनेशन ऑफ पोलन ट्यूब वाले में, तो ये डायग्राम आपको करके जाना है, ये अच्छे से देख के जाना है। 8.9 वाला जो है ना ये एक्टिविटी भी है प्रैक्टिकल में, तो इसको भी करके देखो। स्पेशली आपको प्लूम्यूल और रेडिकल याद रखना है, रेडिकल रूट प्लूम्यूल शूट बनेगा फ्यूचर में। पहले कौन दिखाई देगा, रेडिकल पहले रूट दिखाई देगी, फिर प्लूम्यूल बनेगा। ये वाला डायग्राम देख के जाना आप, है ना। और इसके बाद है डायग्राम 8.10 और 8.11, इनके लेबल करने के लिए दे सकता है, या कोई एक डाय-, ये डायग्राम देके पार्ट ए बी सी को लेबल करो, फिर उनके फंक्शन बताओ, इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है, तो इनको अच्छे से देख के जाओ। इसके बाद इस चैप्टर में तो अब कोई डायग्राम नहीं है। अगले चैप्टर में देखो आप, ये जो हेरिडिटी और इवोल्यूशन वाला चैप्टर है ना, इसमें देखो डायग्राम है 9.3, इसको आप है ना इस फॉर्म में ना बना के वो टी टी कैपिटल टी जो हम फ्लो चार्ट बना रहे हैं ना यहाँ पर, मोनो हाइब्रिड डाई हाइब्रिड का फ्लो चार्ट हमको आना चाहिए, तो ये आपको टी टी वाले फॉर्म में बना के बताना है। तो उस तरह से आप इसको एक बार ये तो आता होगा आपको अच्छे से। 9.4 और 9.5 है, तो 9.5 में आर आर वाई वाई वाला है, तो वो ही टेबुलर फॉर्म में आपको टेबल की फॉर्म में आना चाहिए कि 9 किसके बनेंगे, 3 किसके बनेंगे, 3 किसके बनेंगे, और 1 9 3 3 1 होता है ना इनका फिनोटाइप एफ टू जनरेशन में, तो वो ध्यान से देख, देखना है। इन पे कोई भी कन्फ्यूजन है ना आपको किसी भी डायग्राम में या इनसे संबंधित कंसेप्ट में, तो आप मेरे वीडियो देख लो, टू एक्स स्पीड में फटाफट हो जाएगा आपका और सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। अभी भी अगर आपको कुछ भी नहीं समझ में आया हुआ है ना, तो इन हर एक चीज़ का मैंने बना रखा है वहाँ पर, आप अच्छे से देखो, समझ में आ जाएगा आपको। 9.6 है ना, 146 पेज नंबर पर डायग्राम 9.6, ये फ्लो चार्ट टाइप में ईजी सा है, इसको देख के जाना। ये इसके चांसेज है, ये अच्छा टॉपिक है, अच्छा क्वेश्चन है इस बार के लिए, सेक्स डिटर्मिनेशन वाला। अब आ जाओ आप चैप्टर नंबर 12 में, इलेक्ट्रिसिटी वाले में। देखो इसमें कोई खास वैसे तो डायग्राम है नहीं, एक 12.3 जो ओम्स लॉ वाला है ना, ओम्स लॉ का ग्राफ, ये हमेशा स्ट्रेट ग्राफ आता है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। पेज नंबर 204 पे डायग्राम 12.3, ये ओम्स लॉ का डायग्राम कैसे आता है, और ये टेबल देख लो इसके नीचे, ऐसा टेबल, टेबल आपको दी हुई हो सकती है, या वहाँ कुछ रीडिंग देके उसको टेबल में भरने के लिए, या इससे वी और आई की वैल्यू देके आर निकालने के लिए आपको कह सकता है वो। तो यहाँ पर आप, और इससे आपको ग्राफ प्लॉट करने के लिए भी वो कह सकता है। तो ये करके जाना अच्छे से एक्टिविटी को, इसको समझ के जाना, ठीक है। और अब आ जाओ आप पेज नंबर 215 पे डायग्राम 12.12। देखो ये आपको आना चाहिए, पैरेलल और सीरीज में किस तरह से हम इन रेसिस्टर्स को कनेक्ट करेंगे और इनका इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकालेंगे कैसे, निकालना, इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकालना, ऐसा क्वेश्चन आएगा। रेसिस्टेंस वाला cbse ने SAMPLE PAPER में भी दिया था, रेसिस्टेंस पे मेरे हिसाब से क्वेश्चन आएगा श्योर, तो इसको आप अच्छे से करके जाओ। रेसिस्टेंस, इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस सिस्टम का कैसे निकालेंगे, अगर कोई डाउट है ना तो आप इसके वीडियो देखो, वहाँ से आपको समझ में आ जाएगा ये अच्छे से। वहाँ बता रखा है मैंने आपको किस तरह से आई को डिवाइड करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है, किस तरह से वी का ध्यान रखना है सीरीज में, पैरेलल में। अब ये जो चैप्टर नंबर 13 है, magnetic effect of electric current, diagram और एक्टिविटी इसकी सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एक डायग्राम या एक एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन आएगा और ज़्यादा चांसेस है 4 मार्क्स वाले क्वेश्चन में आने के। तो इसको आप अच्छे से करके जाना, हर एक्टिविटी को पढ़ना है यहाँ पर और हर डायग्राम को अच्छे से देखना है कि कौन किसका डायग्राम है। देखो सबसे पहले शुरुआत करते हैं 13.1 में। ये कंपास 13.1 डायग्राम और एक्टिविटी 13.1 ये दोनों करके जाओ अच्छे से। ये सबसे पहला वो एक्सपेरिमेंट है जो इसने हैंस क्रिस्टियन ओर्स्टेड ने किया था magnetic effect of electric current को डिस्कवर करने के लिए, यानी इस एक्सपेरिमेंट से वो डिस्कवर हुआ था, है ना। ये ना compass needle is deflected on passing on electric current through a metallic conductor. तो ये इसकी एक्टिविटी है कि कैसे आप प्रूव करोगे कि magnetic effect of electric current होता है। तो इस एक्सपेरिमेंट से हम प्रूव करेंगे, इस एक्टिविटी से प्रूव करेंगे कि अगर हम इस तरह से कार्डबोर्ड ले, उसमें कंडक्टर को फंसाए, वहाँ पर एक कंपास रखे, इलेक्ट्रिक करंट पास करे, तो कंपास की निडल में डिफ्लेक्शन होगा। तो इससे ये प्रूव हो जाएगा कि वायर एक मैग्नेट है। क्यों? क्योंकि कंपास की निडल खुद एक मैग्नेट है और एक मैग्नेट में जब उसके पास कोई दूसरी मैग्नेट होती है तब उसमें अट्रैक्शन या रिपल्शन होता है, इस वजह से उसमें डिफ्लेक्शन होता है। तो दूसरी मैग्नेट यहाँ पर क्या है, वो खुद वायर है, यानी wire behave like a magnet because of electric current. अब देखो इसके बाद आप देखो एक्टिविटी, ये डायग्राम देखो आप 13.4 और 13.3, ये दोनों डायग्राम आपको मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कैसे ड्रॉ करना है, तो ये आना चाहिए। बाहर और अंदर कैसे होता है, सन्नी और एस एन ओ बता रखा है मैंने, ठीक है, N S O, sorry N S O, N S O name struck out, north to south outside the magnet, और सन्नी भाई सो South to north inside the magnet. अब ये कंपास को यूज करके किस तरह से ड्रॉ करेंगे, ये एक्टिविटी 13.3 जो है ना ये आपको करके जानी है कि किस तरह से कंपास बॉक्स को रख के हम इस तरह से ड्रॉ करेंगे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। तो इसको पढ़ लो, आपको आ जाना चाहिए कि कैसे करेंगे, ठीक है। इसके बाद देखो नेक्स्ट है हमारा डायग्राम 13.5, 13.5 और इससे रिलेटेड एक्टिविटी है 13.4। इसको छोड़ देते हैं हम जनरली। देखो ये समझ में नहीं आ रहा होगा आपको कि ये क्या चीज़ है, तो यहाँ पर मैं आपको बताऊँ एक रूल है, ये स्नो रूल है, S N O W, snow यानी बर्फ होता है, आइस स्नो, तो एस एन ओ डब्ल्यू, इससे आप समझो एस एन ओ डब्ल्यू का मतलब यहाँ पर है कि साउथ टू नॉर्थ अगर करंट फ्लो हो रहा है, और ओ का मतलब है यानी ओवर, ओवर द कंपास अगर वायर है तो वेस्ट डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन होगा। जैसे बी में देखो, बी में करंट की डायरेक्शन क्या है, साउथ टू नॉर्थ है, तो वेस्ट में डिफ्लेक्शन हो रहा है, तो ये स्नो रूल है। ये स्नो रूल क्या है देखो मैं थोड़ा सा बताता हूँ आपको इसके बारे में। यानी करंट की डायरेक्शन है ना, अगर करंट की डायरेक्शन साउथ टू नॉर्थ है, मान लो ये साउथ है और ये नॉर्थ है, ये करंट की डायरेक्शन है south to north, wire is placed over the compass, ठीक है, वायर को ओवर द कंपास रखा हुआ है, यानी ये कंपास है और इस कंपास के ऊपर हमने वायर को रखा हुआ है। ऊपर कौन है, वायर है, कंडक्टर वायर है, conductor wire is over the compass, then compass needle will deflect in west direction, तो कंपास के निडल में जो डिफ्लेक्शन होगा वो वेस्ट में होगा। अगर करंट की डायरेक्शन साउथ टू नॉर्थ है और कंडक्टर वायर जो है ना वो ओवर द कंपास रखा हुआ है, यानी कंपास के ऊपर रखा हुआ है, नीचे कंपास रखा हुआ है और उसके ऊपर वायर रखा हुआ है, तो कंपास के निडल में डिफ्लेक्शन वेस्ट डायरेक्शन में होगा। ये स्नो रूल है, तो ये बता रखा है इस एक्टिविटी में। अब इसके बाद देखो हमें एक्टिव देखना है डायग्राम अगला 13.6a, 13.6a और इससे रिलेटेड एक्टिविटी 13.5 हमको देखनी है। ये डायग्राम क्या है, तो ये डायग्राम ये है कि अगर current carrying conductor straight conductor है करंट कैरिंग, तो उसमें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसे बनेगी, तो कंसेंट्रिक सर्कल बनेगी, लेकिन उसको प्रूव कैसे करेंगे कि कंसेंट्रिक सर्कल बनेगी, तो इस तरह से कार्डबोर्ड में फंसा के उस कार्डबोर्ड पे आयरन फिलिंग को अगर हम स्प्रिंकल करेंगे ना तो वो आयरन फिलिंग इस तरह से अरेंज हो जाएगी, जैसे डायग्राम बी में दिखा रखा है। तो ये एक्टिविटी इसके लिए है, तो ये आप ध्यान से देखना। राइट हैंड थंब रूल और ये left hand rule, right hand rule, ये तो आपको आता ही है। अगला डायग्राम 13.8 है, पेज नंबर 228 पे, इसको देख के जाना अच्छे से, हालांकि ये वैसे आता नहीं है ज़्यादा, लेकिन एक बार देख लेना थोड़ा सा। अब ये एक्टिविटी 13.6 बहुत ये, ये करके जानी है आपको, और 13.9 अगर यही सर्कुलर कॉइल है, स्ट्रेट कंडक्टर ना होकर अगर सर्कुलर कॉइल है तो उस पर कंसेंट्रिक सर्कल कैसे बनेगा, इसको कैसे प्रूव करेंगे, तो इस तरह से एक ही कार्डबोर्ड में कैसे फंसा के और स्प्रिंकल करके वो आयरन फिलिंग हो रही है हमको पता लगाना। अब देखो most important diagram 13.10 and 13.11 solenoid, और इस पर क्वेश्चन बनेगा 100% गारंटी है, तो इसको छोड़ना मत, करके जाना अच्छे से, पूरा सोलेनॉइड ये अच्छे से करके जाओ। <clears throat> सोलेनॉइड में स्पेशली सोलेनॉइड के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है वो कैसा होता है, uniform, parallel magnetic field lines are parallel and equidistance. Parallel and equidistance का मतलब है magnetic field is uniform, uniform means have same direction and have same magnitude, ये चीज। 13.11 इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है, किस तरह से आयरन रोड रख के और उसको इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाएंगे, तो ये इसका एप्लीकेशन या यूज है, इसको भी करके जाना अच्छे से।
फिर है अगला डायग्राम 13.12 और एक्टिविटी है 13.7, ये करके जाओ अच्छे से एक्टिविटी। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स के लिए, ईएमएफ के लिए, इलेक्ट्रिक मोटर का यही प्रिंसिपल है। फिर इलेक्ट्रिक मोटर का डायग्राम है 13.15 वाला, ठीक है। डायग्राम आपको आना चाहिए ड्रॉ करने के लिए, वैसे सिंपली ड्रॉ करने के लिए बोलेंगे नहीं, लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए कि किस तरह से होता है। अगर कोई क्वेश्चन आ जाए मोटर से रिलेटेड तो आप डायग्राम वहाँ बना सकते हो। फिर है सबसे इंपॉर्टेंट डायग्राम इस चैप्टर का और एक्टिविटी जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इस पर क्वेश्चन हर बार आता है और इस बार भी आएगा। 13.8, एक्टिविटी 13.8, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, फिगर 13.6, डायग्राम 13.6। ये मैग्नेट को किस तरह से कोयल के पास में लेके आएंगे या दूर लेके जाएंगे तो किस तरह से मैग्नेट में ये इसमें गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन होगा और किस डायरेक्शन में होगा। एक्सरसाइज में भी क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और फिर एक्टिविटी 13.9 और डायग्राम 13.17, पेज नंबर है 235 पे देखो, ये, ये बहुत अच्छा है, इसको आपको करके जाना है। एक्टिविटी 13.9 को अच्छे से पढ़ के जाओ। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, यानी अगर हमें इंड्यूस्ड करंट चाहिए तो किस तरह से हम उसको प्रोड्यूस कर सकते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन वाला जो जनरेटर का प्रिंसिपल है वो ये है, तो इसको करके जाना है अच्छे से। तो ये ही थे इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट एक्टिविटी और डायग्राम, इनको आप एक बार करके जाओ, पढ़ के जाओ, ठीक है। अब बचता है हमारे पास में सिक्सटीन चैप्टर, तो उसमें से कोई खास इंपॉर्टेंट डायग्राम तो नहीं है, फिर भी मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। जैसे आप देखो, सबसे पहले पेज नंबर है 259 पे डायग्राम 15.1 फूड चेन इन नेचर। तो इसमें है ना आपको ड्रॉ नहीं करनी, एग्जाम्पल इसका ये याद रखनी चाहिए कि आप एक फूड चेन फॉरेस्ट की, एक पॉन्ड की, है ना, और एक ग्रास लैंड की याद करके रखो, हाफ मार्क्स में कहीं पूछी जा सकती है। फिर ये जो डायग्राम 15.2 है ना ट्रॉपिक लेवल वाला, तो ये डायग्राम पिरामिड शेप में बनेगा ऊपर। अब इससे है ना ये बना के आपको इसमें कुछ क्वेश्चन है जो पूछे ना तब आप बताना। इसमें ये चैप्टर का पूरा एक वीडियो है, 40-50 मिनट का एक वीडियो है, उसमें आपको पूरे से, अच्छे से ये पूरा चैप्टर और इसके सारे क्वेश्चंस वहाँ आपके क्लियर हो जाएंगे। अगर आप उसको देख, देखते हो तो बहुत अच्छे से वहाँ समझ में आ जाएगा। देखो इसमें है ना बायोमास के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो बायोमास सबसे नीचे प्रोड्यूसर्स का बायोमास सबसे ज़्यादा मिलेगा। और अगर हम नंबर्स की बात करें ना तो नंबर्स भी अब अलग अलग जगह पर, जैसे अगर आप फॉरेस्ट में देखेंगे तो फॉरेस्ट में नंबर्स प्रोड्यूसर्स के ज़्यादा मिलेंगे, लेकिन एक ट्री का अगर एग्जाम्पल लेते हैं ना तो ट्री का पिरामिड उल्टा बनेगा यहाँ पर। तो वो चीज़ें हमको देख, देखनी है। अब देखो नेक्स्ट है पेज नंबर 260 पर ये जो 15.3 वाला डायग्राम है ना फूड वेब वाला, तो डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर फूड वेब का आ जाए कर जाए तो थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए कि किस तरह से फूड वेब काम करता है, इसकी डेफिनेशन और ये चीज़ क्या होती है। फिर इसमें जो बना रखा है ना 15.4 diagram showing flow of energy in an ecosystem, तो ये आप जस्ट ऐसे ध्यान रखना कि किस तरह से एनर्जी फ्लो होती है सनलाइट से, फिर प्रोड्यूसर हर्बीवोर कार्निवोर और, अ, टॉप कार्निवोर में किस तरह से जाती है, और 10% एनर्जी लो क्या है, 1% एनर्जी लो क्या है, इससे रिलेटेड दो तीन अच्छे अच्छे क्वेश्चन है वो उस वीडियो में मिल जाएंगे आपको, तो वो देखो, उनके आने के चांसेस है इस बार। ये तो बहुत ईजी चैप्टर है, 4-5 नंबर आपको इस चैप्टर में ऐसे ही मिल जाएंगे।
वो एक वीडियो देख लो, इसके दो तीन वीडियो बना रखे हैं मैंने। आप घंटा भर में आप वो सारे, मतलब एक घंटा मुश्किल से लगेगा आपको, पूरा चैप्टर आपका क्लियर हो जाएगा। हर क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वाला वीडियो देख लो इसका, ये बुक में से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। फिर ये ओजोन लेयर कैसे फॉर्म होती है ये देख लेना थोड़ा सा कि ओजोन बनती कैसे है। ऑक्सीजन पर यूवी रेज की जो रिएक्शन होती है उससे पहले ऑक्सीजन के एटम बनते हैं, फिर वो एटम ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल के साथ कंबाइन होकर ओजोन बनाता है। इसका डिप्लीशन कैसे होता है वो रिएक्शन भी मैंने वीडियोस में बता रखी है, तो वो भी देखना। Ozone layer depletion important topic है, इस पर क्वेश्चन बनेगा। तो ये important diagrams थे, इनकी प्रैक्टिस कर लो, इनको देख लो एक्टिविटीज़ की, ठीक है, तो आपको हेल्प मिलेगी। ठीक है, इनको देख लो आप एक बार अच्छे से प्रैक्टिस कर लो इनकी, जो कुछ इंपॉर्टेंट डायग्राम है इनमें से जो आपको नहीं आता है, यही डायग्राम्स है। और डायग्राम्स की अपनी एक इंपॉर्टेंस होती है, तो डायग्राम्स को इग्नोर मत करना। जहाँ अगर वहाँ डायग्राम पूछा नहीं है फिर भी अगर आप बना सकते हो तो डायग्राम बना के आना, आपके पास टाइम रहेगा। ठीक है, अपने फ्रेंड्स के साथ में चैनल का लिंक शेयर करना। ठीक है, थैंक्स।